दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं पाव आजी इस तरीके से जो मिल्टों में बलिटके रेडियो जाते हैं दोस्तों इमेजिक स्वाधिश्ट चाटते रहा जाओगे दोस्तों आप भी बना के देखना गत्पे अट वर्व अथे बनाने जा रहे हैं है अब बताती हम मैं एक में लिए लेगे हैं दो में objetivo है अब में लिये हैं दो मैंने में इसके नियुक्त का लिया है चार में नियुक्त लें लिये हैं तो तो अब सुरू करते हैं अब मैं अदर आड करो तेल आप सोच रहे हूं कि बटर भी डाल दे और तेल भी अड़ कर रही है तो तो मैं तेल इसलिए डाल रही हूं कि यह जल जाता है इससे लग जाता है मीचे अब दोस्तों मैं गरम कर रहे हूं गैस मेने तेट कर लिए है तक तक यह दूल जाएगा रोस्तों में इसके अंदर ये दो कठीवी प्याज अड़ कर रहे हैं आफ को तरहंगे गरम भी नहीं हुआ जो तो में इसके अंदर ऐसे अच्छे से मिल जाएगा गटी होई अधरक डाल रही हैं मैंने गिसली थी वरना ये गल्टीना मोटी रहा जाती है आम में इसके अंदर टमाटर डाल रही है दोस्तों मैंने इसमें एक चर्माच जीरा डाला है एक सिमले में रिस्पटी होई बारीक बारीक दोश्तों मैंने दो गाज़ग डालई है इसमें गहneg बारीक और coastal डाल है दोस्तों दो मैंने ह Ü we बारीक जीराल डाली है एक करली दल डान यह एक से चंदर डान ङह दनिया पूड़ लिया है एक चमच हल्दी लिया है एक चमच भाजी पूड़ लिया है दोस्तों सारा समय अंडल गया है तनमक तो विसलिए लेट चमच मैंने इसमें नमक डाला है को अब दोस्तों में से फ्लैम कर दिये हैं तो में इसको ऐसे गुमांगे अच्छे से मसाले मीच सजाएंगे अब गदोस्तों मैं अच्छे से मिल जाएंगे सब्सक्राइं अंदर तब तक पानी शूप तर आएगा और मसाले सब्सक्राइब अधर अच्छे से मिल जाएगा जाए चला तर रहना इसको दस-पाँच मिल्ट है अब दोस्तो हमारा मसाले अच्छे से मिल गए अब इसमें एक कप गरम पानी डाननों है यह अच्छे से जाएगे अब जादे पानी डालोगे तो रिकत हो जाएगी जादे मेहनत करने पड़ेगे आपको तो यंज दोस्तो कर और तो दोस्तो हमारे ऑपनागे और उसमें dreaming सिट्सटी गवा देते में कि दोस्तो वर्याय तहीं को बंघ湃 अब ज़ते हैं तब तक अमरे अपर थंड़ बर फैसले है अब दोस्तों आपको लग रहा हो बहुत वाजीबन के राड़ी हो गई नहीं दोस्तों अब इसकी बहुत कुछ बाकिया दोस्तों हम इसको मैत करेंगे दोस्तों को अड़ मेक्व करेंगे जोस्तों और सब्सक्याइब अच्छे से अच्छे से दोस्तों हमारी भाजी अब हो गई है मैं सबते तयार अब इसके अब आपको लग रहा होगा पाव भाजी तयार होगी लेकिन इसके स्टेक्चर के लिए मुझे अच्छे से अब एक तरगा लगाना पड़ेगा क्योंकि यह उबली हुई थी सब जी तो इसमें अब इसको हम घुमाते रहेंगे पुडा साइ जलना जाए पुडा मेसमें टेल भी डाल देती हूं गी जल जाता है नुद्र केस्ट के बोराही तो अब ही करह दो हो रहा है मिर मोंने तक मेसके अंदर लासोर डाल देती है तब तक यह ग्रामत रईगा ऐसे चलाते रहो हो रोच प्रिमाट हो जाएगा ज्यादा ज्यादा निजलानी ब्राउन होई तब तक यह चलाते रहो तब तक यह आसे चलाते रहो अदर पेख चमच बढ़ा दो चमिए बवाओ पाओ जे अधिस के अंदर ये समची आड़ पर देखते हूं नहीं पाद पानी मेने गरम कर दिया पानी अधा पानी पानी लगा हुआ है इसके अंदर टूब हो गया है नसक नहीं है तो यह अच्छे से सब्सक्राइब अच्छा जाएंगी अब लगने लगी है तो अच्छा से टक्चरा गया है पानी ओर थोड़ा नालूगी पानी इसके अंदर अप्जफ हो जाएगा है कि हम इसको पाव को जब टिफ करेंगी तो टाइट राइज आपी है अच्छा से टिफ नहीं हो पाता है अब लगने इसके अंदर परस्तुरी में थी परस्तुर के डालूगी यह मेंने इसके अंदर जिससे बहुत अच्छा और अच्छी आता हल इससे अवी Пाच मुर्भ झाह और तो दम में इसको ऑच के रम आपट लिए अलेजनी श्वाज है छॉन परस्त आइच है मइं मैंने स्क हैं फश्य बनके राडी हो गई है देखो क्यों अथा श्टक्टर बिल्कुल बनी न जो रोड़ पे पाव बाजी हो इस्ते है उसी कितरिया बनी है न वह तक चुछ बार रहे है अब इसमें लगा देखते हूं बनके राडी हो गई है नहीं आगे पक्ते हैं तो अब बाजी बनके हमारे झालिकी आषट कें ऑग हीया दोस्तों आप इसको ंदो फिल्टões ड़्धे रख़ देतेmost IS MAYS इसके अंदर ये डालना वी में पैप काई तो से बहुत अच्छा है डालकोGSे वाजी से में दोस्तों अब बनाता है पाव आफते बटर पे नहल यागा तो से बनाया है लेगी ह मैंने एक चमिटी ये ले लिए है, थोड़ा मैंने धनिया ले लिया है लाममी पोड़र ले लिया है इसका इस्टेक्चर बहुत अच्छा आएगा देख बहुत अच्छे से इस्टेक्चर आएगा बिल्कुल मसाला इसके अंदर कर दिया है मैंने यह लगगा है अब मैं इसको ऐसे करूंगी देखो ऐसे सिख जाए गाली इस तरीके से यह हमारा बहुत अच्छे से सिख राड़ी हो जाएगा बिल्कुल रेस्ट्टू डेंट जैसा दोस्तो हमारी पावबा जिबन के तयार हो गई है तो दोस्तो गर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो सस्क्राइब करें मेरी चैनल को सस्क्राइब करें लाइक करें और आपके अच्छी अच्छी ऐसे वीडियो लानने के लिए मु झाल झाल